कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। तो जैसा कि चुनाव की समय है और चुनाव को लेकर लगातार पार्टियां हैं प्रचार कर रही हैं, रैलियां कर रही हैं, सभाएं कर रही हैं। हालांकि कोरोना की तीसरी लहर की दस्तक के तहत अब कुछ प्रचार में कमी आई है और अलग-अलग वर्चुअली माध्यम से जो पार्टियां हैं वो प्रचार करती नजर आ रही हैं। हालांकि जो प्रचार का माध्यम था, जो यात्राएं थी, जो जनसभाएं थी, वो लमसम लमसम सभी पार्टियों ने पूरी कर ली है। यानी जो प्रचार से जो एक स्थायी और व्यापक जो प्रचार था वो लगभग लगभग सभी पार्टियों ने कर भी लिया है। अब केवल केवल जो एक प्रकार से जो गोली है कहते हैं ना, तो वो अब प्रत्याशियों के पाले में है। अब प्रत्याशियों को अपने अपने क्षेत्र में जाके मेहनत करना है और प्रचार करना है, पार्टी की जो विचारधारा उसको बताना है और अपने लिए वोट मांगना है। क्योंकि विधानसभा चुनाव है, बहुत महत्वपूर्ण विधानसभा चुनाव होता है और देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं, पर कहीं ना कहीं जो सबसे महत्वपूर्ण चुनाव उत्तर प्रदेश का होता है और हमेशा से ही उत्तर प्रदेश चुनाव की देश के चुनावों में महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। हालांकि विधानसभा चुनाव जरूर है, पर कहते हैं कि ये केंद्र की सत्ता का सेमीफाइनल कहलाता है। यानी अगर उत्तर प्रदेश में आपने जीत हासिल कर ली तो कहीं ना कहीं उसका बहुत बड़ा लाभ आपको केंद्र के जो लोकसभा चुनाव होता है उसके लिए मिलता है। तो जहां पर पार्टियां सब अपने अपने एजेंडे के साथ जनता के बीच जा रही है, तो कहीं ना कहीं अब रहनुमाई का दौर शुरू हो गया। यानी पार्टियां हैं वो हमेशा से ही ये बताती हैं कि ये वर्ग हमारा है, फलाना वर्ग उनका है और इस वर्ग के रहनुमा हम हैं, इस वर्ग में हमारी खास पकड़ है, ये वर्ग हमारा ला खास है, इस वर्ग के लिए हमने ये काम किया, इस वर्ग के लिए ये काम किया। यानी अब वर्ग विशेष पर रहनुमाई का दौर शुरू हो गया है और पार्टियां खुद को अलग अलग वर्ग विशेष का रहनुमा घोषित करती हैं, बताती हैं, उसके दावे करती नजर आती हैं। देखते हैं मेरी एक रिपोर्ट।
आजकल हम रहनुमा शब्द को बहुत सुनते हैं और अगर इस शब्द के अर्थ की बात करें तो इसका अर्थ होता है कि जो हमारा नेतृत्व करता है या कौन हमारी राह को बताने वाला है या कौन हमारे ऊपर एक साये की तरह साथ देने वाला है। पर राजनीति में इस शब्द का अलग ही महत्व है। इस शब्द को हमारे राजनेता बहुत संजीदगी से प्रयोग करते हैं। यानी हमारे महान राजनेता अपने वादों में, अपनी जनसभाओं में खुद बताते हैं कि वो किस वर्ग के रहनुमा हैं। अब चुनाव का समय है तो हर पार्टी खुद को हर वर्ग का रहनुमा बताती नजर आ रही है, क्योंकि वोट जरूरी है और वोट और समर्थन के बिना सत्ता तक पहुंच पाना संभव नहीं है।
आजकल राजनीतिक पार्टियां चुनाव में वोट प्रतिशत और वर्ग विशेष को देखकर ही प्रत्याशी भी तय करती हैं और खुद भी कई माध्यमों से खुद तो संबंधित वर्ग का रहनुमा या हितैषी घोषित कर देती हैं, पर उन वर्गों का आज तक उस पार्टी ने भला किया है कि नहीं, ये किसी को नहीं पता। यहाँ कोई खुद को महिलाओं का रहनुमा या हितैषी बताती हैं तो कोई खुद को दलितों का हितैषी बताते हैं, कोई खुद को गरीबों का रहनुमा घोषित करते हैं तो कोई खुद को किसानों का साथी बताते हैं, कोई अल्पसंख्यक यानी मुस्लिम वर्ग के खास होने का दावा पेश करता है तो एक बड़ी पार्टी खुद को सभी वर्गों के खास होने की बात करती है। खैर, यहाँ हर वर्ग विशेष पर अपने अपने दावे हैं, पर उस वर्ग विशेष के लिए अब तक उस राजनीतिक दल ने क्या खास किया है तो व्याख्यान करना उस दल के लिए शायद संभव नहीं है। पर यहाँ उलझन केवल राजनीतिक पार्टियों के लिए ही नहीं बल्कि जनता के अलग-अलग वर्गों के लिए भी है। अब वर्गों की बात करें तो महिलाएं भी उलझन में हैं कि वो बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ के नारे के साथ जाएं या फिर लड़की हूं लड़ सकती हूं की नई आवाज पर चले। दलित वर्ग भी सोचता है कि हम बसपा का दामन थामें या फिर भाजपा या सपा के दलित प्रेम पर विश्वास करें। वहीं गरीब भी सोचता है कि वह वर्षों पुरानी कांग्रेस पर भरोसा करे या सबका साथ सबका विकास के साथ जुड़े। अल्पसंख्यकों की बात करें तो अल्पसंख्यक यानी मुसलमान वर्ग भी बहुत कश्मकश में है कि परंपरा अनुरूप कांग्रेस का साथ दे या मुस्लिम वर्ग की आवाज उठाने वाली समाजवादी पार्टी की आवाज बन जाए। खैर, जो भी परिणाम आए, बड़े-बड़े वर्ग जिसको भी वोट दे और जिसकी भी सरकार बनाए, पर यह बात भी अपने विवेक पर निश्चित करनी चाहिए कि आखिर उनका साथी, उनका हमदर्द कौन है। जनता को रहनुमा शब्द के मायाजाल से निकलकर खुद के एक स्वस्थ मतदाता घोषित करते हुए अपने वोट के माध्यम से अपना साथी चुनना है, अपना हमदर्द चुनना है, न कि अपना रहनुमा, ताकि हमेशा की तरह उनको गुमराह न किया जा सके। तभी एक बेहतर सरकार का सपना साकार हो सकेगा। वो सरकार जो हमारे रहनुमा नहीं बल्कि साथी और सच्ची हितैषी हो, जिसको हमारा दर्द भी पता हो और खुशी भी। Prime TV के लिए गौरव श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
तो हमने देखा कि किस तरह से जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो अलग-अलग वर्ग पर अपनी बात कहती हैं। उनका कहना होता है कि हम इस वर्ग विशेष के लिए हमेशा से काम करते आ रहे हैं और इस वर्ग विशेष की हम आवाज़ हैं। तो अगर हम शुरुआत करते हैं तो देश की सबसे बड़ी पार्टियों की बात करें, भाजपा और कांग्रेस की अगर हम बात करें तो इनकी अपनी अलग पटकथा है। भाजपा कहती है सबका साथ सबका विश्वास, यानी हम सबको लेके चलते हैं, इनके लिए किसी, किसी वर्ग की कोई विशेष महत्व नहीं है। पर जिस तरह से अभी हाल में ही सम्मेलन कराए गए, सभी पार्टियों ने कराए, मैं किसी विशेष पार्टी की बात नहीं करूंगा, तो निश्चित रूप से ये बात साफ होती है कि हम बात तो सबके साथ सबके विकास की करते हैं, पर कहीं ना कहीं हमारी नज़र भी वर्ग विशेष पर रहती है, क्योंकि चुनाव बहुत ज़रूरी है और सत्ता तक पहुंचने के लिए हमको वर्ग विशेष का साथ जरूर। वर्ग, यहाँ पर वर्ग विशेष का तात्पर्य उन वर्गों से है जिनकी बहुतायत है और जो जाति धर्म से अलग उठकर वोट देते हैं। पहला वर्ग विशेष की बात करें तो महिलाएं। महिलाओं के लिए जहां भारतीय जनता पार्टी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे के साथ आई है और लगातार कई माध्यमों से कन्याओं के लिए योजनाएं ला रही है, चाहे वो विवाह योजना हो या स्वरोजगार योजना हो, तमाम ऐसी योजना है जो कन्याओं को लेकर शुरू की गई, चाहे सुकन्या कन्याधन योजना हो, तमाम ऐसी योजना है जो बेटियों को लेके, जो लड़की के लिए शुरू की गई, लड़कियों के लिए शुरू की गई है। तो वहीं कांग्रेस अब अलग पटकथा पर चलते हुए लड़की हूँ लड़ सकती हूँ के नारे के साथ आई है और उन्होंने ये कहा है, जो कांग्रेस की महासचिव है PriyankaGandhiVadra, उन्होंने जो कि उत्तर प्रदेश की विधानसभा चुनाव प्रभारी भी है, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ के साथ हम जा रहे हैं और हम इस विधानसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश के 40% महिलाओं को सीट देंगे। और उन्होंने शुरुआत भी की और जो उनकी पहली लिस्ट 125 लोगों प्रत्याशियों की लिस्ट निकली, उसमें उन्होंने अपने वादे के अनुरूप 50 महिला प्रत्याशियों को चुनाव में उतारा। पर यहाँ पर सबसे बड़ा प्रश्न यह है कि अगर हम लड़कियों को लेकर इतनी संजीदा हैं, अगर पार्टियां लड़कियों को लेकर इतनी संजीदा हैं, तो उन्हीं के ही सजातीय पार्टी के राज्य में एनसीआरबी की रिपोर्ट में महिलाओं के जो मामले हैं, महिला संबंधी अपराध है, वो ज़्यादा क्यों हैं? उत्तर प्रदेश की बात करें तो वहाँ भी यही हालत है। और अगर हम कांग्रेस शासित राज्य राजस्थान की बात करें तो वहाँ भी यही हालत है। एनसीआरबी की रिपोर्ट आप देखेंगे तो उसमें महिला संबंधी अपराधों में कमी नहीं पाई जाएगी और तमाम ऐसे अपराध रहेंगे जिनकी अगर हम व्याख्या करेंगे तो हमारे शब्द ही कांपने लगेंगे। तो कहीं ना कहीं हम बात तो करते हैं, पर जो नारा बनाते हैं, जो चीज़ें बनाते हैं, जो योजनाएं बनाते हैं, उससे पलट कहीं ना कहीं अगर अपराध के क्षेत्र में हम देखेंगे तो वहाँ पर महिलाओं के साथ लगातार अपराध में बढ़ोतरी हो रही है। अब हम बात करते हैं अन्य वर्गों की, वो वर्ग युवा वर्ग है। सारे वर्ग जितने भी वर्ग हैं युवाओं से जुड़े हैं, वो युवा वर्ग की अपनी एक पहचान है, क्योंकि कहते हैं ना कि देश के विकास में 60% युवाओं का बहुत बड़ा हाथ होता है और आज हिंदुस्तान की आबादी जो है 60% युवा है। तो निश्चित रूप से जो विकास का जो पैमाना है वो निश्चित रूप से जो युवा हैं उनके कंधों पर होकर जाता है। तो कहीं ना कहीं ये विचारधारा जरूर आती है कि युवा वर्ग भी बहुत महत्वपूर्ण है और सारी पार्टियां युवाओं को लेकर अलग अलग माध्यम बनाती हैं, चाहे स्कूटी हो, चाहे लैपटॉप हो, चाहे टैबलेट हो, चाहे निःशुल्क कोचिंग हो, या तमाम तरह के यहाँ पर प्रलोभन दिए जाते हैं और युवा वर्ग पर अपनी पहचान बताई जाती है कि ये युवा वर्ग हमारा है। तो युवा वर्ग पर भी तमाम तरह से लोगों के दावे होते हैं और एक प्रकार से रहनुमाई का बात होती है कि हम युवा वर्ग के लिए हमेशा सोचते हैं और युवा वर्ग के लिए को आगे बढ़ाने के लगातार प्रयास कर रहे हैं। उसके बाद वर्ग आता है दलित वर्ग, जो कि बहुत बड़ा प्रतिशत है ओबीसी और दलित वर्ग का अगर हम बात करें तो यहाँ पर पिछड़े वर्ग, दलित वर्ग, ओबीसी वर्ग अगर कुल मिलाकर देखें तो 40 से 42-45 परसेंट तक इनके वोट प्रतिशत है और बहुत बड़ा वर्ग है। और जिसको लेके जो इनके वर्ग के बड़े बड़े जो नेता हैं वो बड़े बड़े वादे करते थे और कहते थे, कभी नारा अलग अलग हुआ करता था। अगर बहुजन समाज पार्टी की बात करें तो बहुजन हिताय बहुजन सुखाय तमाम ऐसे नारे रहे। उसके बाद सबजन हिताय सबजन सुखाय जैसी नारे पर आए। उसके बाद लगातार ये बात कही जाती रही कि हम दलित वर्ग और पिछड़े वर्ग के साथ हैं और उनके लिए काम करते आ रहे हैं। पर कहीं ना कहीं अलग दलित वर्ग पर लेके अन्य पार्टियां हैं उन्होंने भी अपना बात कहनी शुरू कर दी है। समाजवादी पार्टी अपना कहती है, भारतीय जनता पार्टी अपना राग लापती है और कांग्रेस अपनी बात कहती है कि हम इन वर्गों के साथ में हैं, पर इन वर्गों के साथ कौन है ये किसी को नहीं पता। अभी भी देश में क्या प्रदेश में कई जगह ऐसी जहाँ पर है जहाँ पर दलित आज भी समस्याओं से घिरा हुआ है, जहाँ आज भी लाइट नहीं, जहाँ आज भी बिजली नहीं है, जहाँ पर आज भी रोजगार नहीं है, आज भी लोग गरीबी की एक कहते हैं ना, गरीबों के निधि धारा में लोग जीने पर मजबूर हैं। उनका रहन सहन आज भी बहुत छोटे स्तर पर है। वो आज भी समस्याओं से लड़ रहे हैं क्योंकि वो उन तक अपना दावा करने वाली पार्टियां तो बहुत हैं, पर उनका लाभ पहुंचाने वाली उन, उनके ऊपर उनको विकास की मुख्य धारा में शामिल करने वाली पार्टियां केवल कोई नहीं है। यहाँ पर वर्ग विशेष पर बात बहुत होती है, पर वर्ग विशेष का रहनुमा कौन है तो ये कोई नहीं है। पर रहनुमा शब्द जो है वो केवल यहाँ बताया जाता है, पर यहाँ पर रहनुमाई की जगह है हमको उनका साथी ढूंढना है, हमको उनका हमदर्द ढूंढना है जो उनकी दर्द को समझे, जो उनकी समस्या को समझे, उनकी समस्या को निवारण करे। तो केवल यहाँ पर जो प्रश्न होता है, वो जो यहाँ पर उद्देश्य होता है वो केवल ये होता है कि इस वर्ग का वोट कैसे लिया जाए। और उस वर्ग के वोट को लेने के लिए लगातार लोग प्रयास करते हैं और लगातार ये व्यवस्था देखी जाती कैसे इस वर्ग का वोट लिया जाए, क्योंकि इस वर्ग का वोट प्रतिशत सबसे ज़्यादा है। तो इस वर्ग के वोट को लेने के लिए लगातार प्रयास हो रहे हैं और लगातार लोगों की नए नए बयान आते हैं।
जो राजनीतिक दल हैं वो बताते हैं हर वर्ग पर अपना रहनुमाई कि हम उनके रहनुमा हैं। हर वर्ग विशेष की खास होने की इस समय होड़ मची हुई है। सब बोलते हैं कि हम वर्ग विशेष की खास है और चुनाव को देखते हुए सब हमदर्द बनते नजर आ रहे हैं। कोई भी राजनीतिक पार्टी हो वो पीछे नहीं है, पर उनका उद्देश्य केवल एक है, वो है इनका वोट पाना, कि इनका वोट कैसे पाया जाए। इसके अलावा इनका कोई उद्देश्य नहीं है। तो अगर वर्ग है, जितने वर्ग है, किसान वर्ग हो गया, महिला वर्ग हो गया, दलित वर्ग हो गया, गरीब वर्ग हो गया, युवा वर्ग हो गया, जितने वर्ग हैं उन पर सब पर ये जो राजनीतिक पार्टियां हैं, जो राजनीतिक दल हैं हमारे देश के, वो अपने अपने दावे पेश करते हैं कि ये वर्ग हमारा है, इस वर्ग पर हमारे हमने मेहनत की है, ये वर्ग हमेशा हमारा खास रहा है, ये वर्ग हमेशा हमको वोट देता आया है, इस वर्ग के लिए हमने ये काम किए हैं। पर काम क्या होता है इसकी व्याख्या करना शायद संभव ही नहीं है। इस ये वर्ग ही जानता होगा या जानते होगी राजनीतिक पार्टियां, क्योंकि जो वादे चुनाव के समय की जाते हैं उन्होंने देखे जाते हैं कि वो वादे ही कहलाते हैं, उसके विपरीत ही अलग काम होता है। एजेंडे पे कितना काम होता है ये कोई नहीं जानता है। सरकार अपनी बात बोलती है, विपक्ष अपनी बात बोलता है, पर जो वर्ग होते हैं वो वर्ग जैसे ही रह जाते हैं, उन पर कोई सुनवाई नहीं होती, ना उन पर कोई काम करना चाहता है। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ा प्रश्न होता है वो ये होता है कि जो हमारे वर्ग हैं उन वर्गों को केवल केवल एक वोट बैंक के रूप में देखा जाता है और राजनीतिक पार्टियां इन वर्ग पर अलग अलग दावे करती हैं, अपनी अपनी बातें करती हैं कि ये वर्ग हमारा है, ये वर्ग उनका है, ये वर्ग उनका है। अगर हम देश के अल्पसंख्यक समुदाय से वर्ग मुस्लिम मुसलमान वर्ग की बात करें तो लगातार जो ये वर्ग था ये कांग्रेस एक अनुरूप ही वोट देता था। कहा जाता था कांग्रेस सबकी बड़ी पार्टी है और सबसे पुरानी पार्टी रही है और इस वर्ग का कांग्रेस की तरफ झुकाव रहा है। हमेशा इस वर्ग ने कांग्रेस को वोट देते चले आ रहे थे, पर अब इस वर्ग के नई आवाज़ हो गई है। अब उत्तर प्रदेश की बात हम करें तो उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी हमेशा से दावा करती है कि मुसलमान वर्ग है, जो मुस्लिम वर्ग है, वो हमेशा समाजवादी पार्टी के साथ रह रहा है और इस वर्ग के जो प्रतिशत है वो अठारह से बीस परसेंट प्रतिशत इस समय उत्तर प्रदेश में है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर 18 से 20 परसेंट का जो वोट है उस पर समाजवादी पार्टी अपना दावा करती है तो बाकी पार्टियां क्या कहती हैं? अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें, भारतीय जनता पार्टी बोलती है कि हमारे लिए कोई वर्ग विशेष नहीं है, हमारे लिए सब वर्ग विशेष है और हम सबकी बात करते हैं क्योंकि हम सबके साथ सबके विकास के जो नारे हैं उसके साथ जाते हैं। तो बहुजन समाज पार्टी अलग अपनी पैमाने बात करती है कि हम इस वर्ग के साथ हैं, पर इस वर्ग के साथ कौन कितना है ये तो ये वर्ग ही जानता है या जानती है राजनीतिक पार्टियां। अमूमन हम जब भी देख रहे हैं तो इस वर्ग की बात हमेशा से ही कांग्रेस की बात होती रही, उसके बाद अब एक नई आवाज़ बनती नजर आ रही इस वर्ग की, वो है समाजवादी पार्टी। समाजवादी पार्टी निश्चित रूप से खुले रूप से हमेशा बताती है और जैसे उनके प्रत्याशी तय होते हैं और जैसे अगर हम उनकी कार्यकारिणी देखेंगे तो तमाम ऐसे बड़े पद हैं जिस पर मुस्लिम वर्ग की पहुंच है, उनकी एक साख है। तो निश्चित रूप से देखा जाता रहा है कि हमेशा से समाजवादी पार्टी और जिस तरह से AkhileshYadav हमेशा से ही जो उनका उद्देश्य होता है, जो उनकी रैलियां होती हैं, उसमें आप देखेंगे समाजवादी समाजवादी पार्टी की रैलियों में, सभाओं में मुस्लिम वर्ग की बहुतायत होती है। निश्चित रूप से कहीं ना कहीं इस वर्ग पर समाजवादी पार्टी की जो आवाज़ है वो कहीं ना कहीं पुख्ता नजर आती है। वो कहती है कि इस वर्ग के रहनुमा केवल हम हैं। पर यहाँ पर रहनुमाई की बात मैं हमेशा से कह रहा हूँ, यहाँ रहनुमा शब्द का अर्थ जो है वो केवल केवल राय दिखाना और की तरह पीछे होना नहीं है। यहाँ रहनुमा शब्द का अर्थ होना चाहिए कि आप उसके हमदर्द हों, आप उसके साथी हों, उसके दर्द को समझें, उसकी खुशी में शरीक हों। कि खुशी में शरीक तो हम हमेशा हो जाते हैं, पर दर्द में कोई शरीक होना नहीं चाहता है। और अल्प अब भी अल्पसंख्यक समुदाय यानी मुसलमान वर्ग की तमाम ऐसी समस्या है जिनका निराकरण आज तक नहीं हुआ है, चाहे हम केंद्र की बात करें और चाहे हम प्रदेशों की बात करें। अब तक इस वर्ग विशेष को केवल केवल वोट बैंक के रूप में देखा जा रहा है। इससे वर्ग से जो भी वादे किए हैं वो केवल केवल छलावा साबित हुए हैं और इसमें कोई नई बात नहीं है। वर्ग भी जानता है, पर ये वर्ग जाए तो जाए कहाँ। वर्ग भी सोचता है कि हम किसके साथ जाएं, जो हमारे लिए आवाज़ उठा रहा है उसके साथ जाए, या हम खुद के विवेक पर निर्भर करें, अपने वोट को एक ऐसी जगह, ऐसे प्रत्याशी को दें जो हमारा बेहतर करता नजर आए। तो कहीं ना कहीं इस वर्ग की अपनी एक उलझन है। अब उलझन अब ये वर्ग किसके साथ जाता है ये किसी को नहीं पता। हालांकि जो राजनीतिक गणितज्ञ है उनका हमेशा से वो रहता है, सुझाव रहता है कि वर्ग हमेशा से ही पहले जो केंद्र में कांग्रेस के साथ जाता रहा है, और अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो ये वर्ग हमेशा से समाजवादी पार्टी का खास वर्ग रहा है और हमेशा से ही समाजवादी पार्टी की जब जब भी गवर्नमेंट बनी है इस रग इस वर्ग की, इस मुस्लिम वर्ग की बहुत बड़ी भूमिका रही है। अब आते हैं हम किसान वर्ग पर। किसान वर्ग यानी देश की साठ परसेंट आबादी, जिसका एक अपना ही महत्व है, और किसान वर्ग एक जाति धर्म में नहीं बना हुआ है। जो भी किसान है वो उनका अपना एक समुदाय है, अपना एक वर्ग है। और कहते हैं जब किसान वर्ग जहां वोट डालता है सरकार वहीं बनती है और बिगड़ती है। और इस किसान वर्ग को अपने पाले में करने के लिए लगातार प्रयास चल रहे हैं। अभी हमने हाल में देखा जिस तरह से कृषि कानून लगाए गए थे, उसका लगातार एक साल कृषि आंदोलन चला है और कृषि आंदोलन में भी विपक्ष ने पूरी तरह से जो किसानों था उनका साथ दिया और पूरी तरह से इस आंदोलन का लाभ लेने का प्रयास किया। उसके बाद और बेहतर ये हुआ कि लखीमपुर के टिकुनिया कांड में एक बड़ा मामला रहा और विपक्ष में उस मामले को अपने आप को एक बड़ा विपक्ष साबित करने की होड़ सी मच गई और सारी पार्टियां उस मामले में अपनी राजनीतिक रोटियों को सेकती नजर आईं और कोई पार्टी इस पर पीछे नहीं रही, चाहे हम सपा की बात करें, बसपा की बात करें, चाहे आम आदमी पार्टी की बात करें, चाहे कांग्रेस की बात करें। और सबने इस प्रयास किया कि हम इस आंदोलन के तहत, इस बड़े मामले के तहत बीजेपी को घेरें और इस आंदोलन का लाभ लेने का प्रयास करें, इस मामले का लाभ लेने का प्रयास करें। और कहीं ना कहीं इसको लाभ बनते देखा भी गया। फिर जो 19 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस मामले को पूरी तरह से पटाक्षेप करते हुए कृषि कानून की वापसी का ऐलान किया और उसके बाद 11 दिसंबर को जो कृषि आंदोलन जो पिछले एक साल से चला आ रहा था वो ख़त्म कर दिया गया।
हालांकि अभी भी तमाम पैच बाकी है, सहमति के दौर चल रहे हैं, पर आंदोलन वापस हो गया है और कहीं ना कहीं विपक्ष को जो हाथ एक जो बढ़िया मुद्दा लगा था वो अब पीछे छूट गया है। और अब इसको देखते हुए लगातार विपक्ष हो चाहे सत्ता पक्ष हो, जो किसान वर्ग को अपने पाले में करने का प्रयास कर रहे हैं, किसान वर्ग को कैसे अपने पाले में किया जाए जिससे कि हम बेहतर तरीके से उनके समर्थन को पा सकें और अपनी सरकार को लगातार बना सकें। क्योंकि कहीं ना कहीं अगर हम किसान वर्ग को अपने पाले में कर लेते हैं तो एक बहुत बड़ा वोट प्रतिशत हमारे हिस्से में आता है, क्योंकि भारत कृषि प्रधान देश है और उत्तर प्रदेश में भी जो कृषि संपदा है, कृषि वर्ग है, बहुत बड़ी बड़ी संख्या में, बहुत बड़े वोट प्रतिशत में है। और ख़ास तौर से अगर हम बात करें तो ऐसा कोई उत्तर प्रदेश में ऐसा कोई वर्ग, ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जहां किसानों का वोट प्रतिशत ज़्यादा ना हो, क्योंकि किसान वर्ग वो अलग वर्ग होता है। और कहते हैं जब वोट प्रतिशत बढ़ता है वो गांव से ही बढ़ता है, शहर के लोग का जो वोट प्रतिशत अमूमन कम ही पाया जाता है। जो अगर वास्तव में जो वोटिंग होती है, जो लोग जो वोट डालने का उत्साह होता है, वो वास्तव में देखा जाए तो हमेशा गांव में ही ज़्यादा होता है। तो इस वर्ग की बहुत बड़ी भूमिका है और ये वर्ग धर्म और जाति से हट के एक अलग ही एक रूट तय करता है, एक अलग ही मार्ग तय करता है कि हमको इस बार किसकी गवर्नमेंट बनानी है और किसको वोट देना है। उसके बाद हम अगर वर्ग पे आते हैं तो वो वर्ग है गरीब वर्ग, यानी जिनके लिए कहा जाता है दुर्बल आय वर्ग, और तमाम तरह की बातें की जाती है, आवास बनाए जाते हैं, सिलेंडर दिए जाते हैं, तमाम ऐसी है। पर सबसे बड़ी बात यह है कि आज भी देश का गरीब गरीब ही है। वो विकास के मुख्य धारा में तो है, पर, पर मुख्य धारा के होने के बावजूद वो अब तक विकास के पथ पर अग्रसर नहीं हो पा रहा है, क्योंकि उसकी जीविका आज भी वही है, वो आज भी उसी सिस्टम में रह रहा है, वो आज भी उसी समस्या से घिरा हुआ है। आज भी उसके बच्चे उच्च शिक्षा नहीं पा पाते कि कहीं ना कहीं आज भी विकास की मुख्य धारा में उसको लाने का प्रयास केवल और केवल नाकाफी साबित होता दिख रहा है। हम इस वर्ग को वोट लेने का प्रयास तो करते हैं, सारी राजनीतिक पार्टियां बोलती हैं कि गरीब हमारे हैं, दलित हमारे हैं, वंचित वर्ग हमारा है, पर इस वर्ग को अपना बनाने के, वर्ग का हितैषी बनने के, वर्ग का हमदर्द बनने के प्रयास कोई नहीं करता है। और कहीं ना कहीं इस वर्ग को पूरी तरह से हर चुनाव में छला जाता है, जो वास्तव में सोचने वाली बात है, क्योंकि गरीब आज भी गरीब है। और जैसे कि हम लगातार देखते हैं कि अमीरों का आंकड़ा तो बढ़ रहा है, पर गरीबों का आंकड़ा भी उतनी ही तेजी से बढ़ रहा है। देश में अमीर ज़्यादा बढ़ रहा है, गरीब भी उतनी तेजी से बढ़ रहे हैं और गरीबों का आंकड़ा भी लगातार बढ़ता चला जा रहा है। तो सबसे बड़ी बात है, कहीं ना कहीं यहाँ पर जो मुद्रा है उसमें असमानता नजर आ रही है कि पैसा कुछ लोगों तक ही केंद्रित होता चला जा रहा है और गरीब आय वर्ग है वो लगातार उसी स्थिति में है जहां पर वो शुरुआत की थी। सरकार की योजनाएं चलती हैं, सरकार की व्यवस्थाएं चलती हैं, पर कहीं ना कहीं ये सोच भी रहती है कि अब हम अगर आगे बढ़ना चाहें तो किस पैमाने पे आगे बढ़े, और वो पैमाना आपके ऊपर निर्भर है। अगर जनता चाहती है कि हाँ हमको बेहतर करना, अगर जनता चाहती है कि हमको बेहतर प्रत्याशी चुनना, अगर जनता चाहती है कि हमारा लाभ हो, अगर जनता चाहती है हम नीति हमारे लिए बने, अगर जनता चाहती है कि हम आगे बढ़ें, अगर जनता चाहती है कि हम विकास की मुख्य धारा में, अगर जनता चाहती है कि हम बेहतर कल को देख सकें उसके लिए, हाँ ठीक, तो इसीलिए हमको ये देखना पड़ेगा कि हम अब लगातार उस पथ पे चले कि हमको एक सही प्रत्याशी चुनना है। अब हमको अब हमको राजनीतिक पार्टियों की बातों में नहीं आना है, उनकी रहनुमाओं के दावों में नहीं आना है, उनका हितैषी होने की बातों में नहीं आना है। हमको आना है केवल और केवल ये देखना है कि हमारा सच्चा प्रत्याशी कौन है। मैं लगातार इस कार्यक्रम के माध्यम से हमेशा एक ही बात कहता हूं कि इस बार के चुनाव में एक स्वस्थ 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 मतदाता होने की तरह ही हमको एक बेहतर प्रत्याशी चुनना है। हमको राजनीतिक पार्टियां नहीं देखनी है, हमको प्रत्याशी देखना है। अगर हम बेहतर प्रत्याशी देखें, वो भले ही किसी पार्टी का हो, अगर वो सच्चा है, ईमानदार है और वास्तव में शिक्षित है और अनुभवी है और आपको लगता है कि वो आपके लिए, आपके विधानसभा के लिए, आपके जिले के लिए, आपकी तहसील के लिए बेहतर काम करेगा, उसको चुनिए, क्योंकि उसका चुनाव ही आपके बेहतर कल, जो आपका कल है उसको बेहतर कर सकेगा। क्योंकि पार्टियां हमेशा से ही चुनाव को देखते हुए वर्ग विशेष पर अपनी बात रखती हैं, पर उन वर्ग विशेष के लिए क्या होता है ये जनता भी जानती है और पार्टी राजनीतिक पार्टियां जानती हैं और जानते हैं हम जैसे खबरनवीस भी। क्योंकि अगर कहीं ना कहीं चिंगारी होती है तो उसका धुआं जरूर निकलता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हम जैसे खबरनवीस हमेशा एक बात निष्पक्ष रूप से कहते हैं कि अगर आपने अपने मौलिक अधिकार यानी अपने संवैधानिक अधिकार यानी वोट का अधिकार को सच्चे रूप से और सही ढंग से और सही विवेक के साथ उपयोग किया तो एक बेहतर सरकार ही आप बनाएंगे। और वो सरकार जो आपकी रहनुमा नहीं होगी, वो सरकार जो आपकी हमदर्द होगी और आपकी हितैषी होगी, जो आपके दर्द को भी समझेगी और जो आपकी खुशी में भी शरीक होना पसंद करेगी और खुशी को भी बढ़ाएगी और आपको जो जो आपने सपने समय रखे हैं, जो उम्मीदें कर रखी हैं, उनको पूरा करती रहेगी। और एक गरीब, और चाहे गरीब वर्ग हो, चाहे दरिद्र वर्ग हो, चाहे वंचित वर्ग हो, उसको भी, भी विकास की मुख्य धारा में लाने का प्रयास करेगी। पर इसके लिए हमको अलग अलग पार्टियों के बातों में, उनकी बातों में नहीं आना, उनके सपनों में नहीं आना है। वो लाख कहें कि हम इस वर्ग के हितैषी हैं, हम इस वर्ग के लिए काम करते आए हैं, पर यहाँ पर चुनाव को देखते हुए सारे दल लगातार केवल वादे कर रहे हैं। हम खुद देख रहे हैं लगातार 10 दिन का घटनाक्रम देश में ऐसा हो रहा है कि बड़े-बड़े वर्गों के बड़े नेता अलग अलग पार्टी जा रहे हैं और अपना राजनीतिक उल्लू सीधा करते नजर आ रहे हैं। उन्होंने देश के, उन्होंने अपने वर्ग के लिए 5 साल क्या किया ये ना वो बताना चाहते हैं, केवल एक लेटर जारी करके कि मैं, मैंने विपरीत परिस्थितियों में काम किया और मैं पार्टी छोड़कर जा रहा हूँ। ये इस तरह से वो केवल अपना राजनीतिक उल्लू सीधा कर रहे हैं। उनको ना अपने वर्ग की चिंता है और ना अपने लोगों की चिंता है। इसलिए मेरा सिर्फ कहना यह है, मैं यहाँ किसी राजनीतिक पार्टी के खिलाफ नहीं हूँ और ना मैं किसी राजनीतिक पार्टी पर कटाक्ष कर रहा हूँ। मेरा सिर्फ कहना यह है कि अगर आप किसी वर्ग पर अपनी बात बोलते हैं, उसके हितैषी होने की बात बोलते हैं, तो कम से कम अपनी सरकार आने पर उस वर्ग का भला करें, जिससे वो वर्ग कह सके कि हाँ ये पार्टी हमारी पार्टी है और इस पार्टी ने अगर हमको अपना रहनुमा बताया है, अपने आप को अपना मेरा हमारी पार्ट हमारे हम लोगों का हितैषी बताया है, तो निश्चित रूप से ये पार्टी हमारी हितैषी है और हमारे वर्ग की सोचती है, हमारे वर्ग को इसने मेहनत की है और हमारे वर्ग को विकास की मुख्य धारा में लेके आई है। नहीं तो अब जनता जनार्दन को निर्णय करना है अपने विवेक के साथ, अपने निश्चय के साथ और अपने स्वस्थ मतदाता वाले मस्तिष्क के साथ, निश्चय के साथ और एक जीवंत शक्ति के साथ कि हमको किस प्रत्याशी को वोट करना है, जो प्रत्याशी जो आपके विधानसभा को, आपके जिले को बेहतर कर सके, ना कि राजनीतिक पार्टियों को देख के और उनका रहनुमाई को देख के। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ हुई मुलाकात। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।